सो हेलो फ्रेंड्स, मैं आकाश और आप देख रहे हैं your view. तो यहाँ पर दोस्तों ओप्पो एंड रियलमी का डिवाइस है आपके पास, तो ये जो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आप सभी को बताने वाला हूँ इस वीडियो में। ये प्रॉब्लम हो सकता है आपके डिवाइस में आ गया हो, जो कि इससे पहले जो अपडेट आया था रियलमी के काफ़ी सारे डिवाइसेस में ये प्रॉब्लम आया है और उसका सॉल्यूशन भी मैं इस वीडियो में दूंगा। और ओप्पो के जो डिवाइसेस है, ओप्पो के डिवाइस में Oppo A five twenty twenty और Oppo A nine twenty twenty और उसके साथ साथ ओप्पो के थ्री में अभी तक ये जो प्रॉब्लम है ये आया है, सभी ये तीनों यूज़र्स को फेस करना पड़ रहा है। और इसके अलावा जितने भी ओप्पो के डिवाइसेस हैं वो नेक्स्ट अपडेट आने के बाद ये प्रॉब्लम आपके डिवाइस में भी आएगा। तो उससे पहले दोस्तों मैं आप सभी को इसका सॉल्यूशन दे दूंगा और क्या प्रॉब्लम है दोस्तों इससे, मतलब क्यों रिमूव कर रहा है कंपनी आपके डिवाइस से, तो सारा कुछ मैं इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ। तो आप ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं ये जो प्रॉब्लम है क्या प्रॉब्लम है, ये ओप्पो और रियलमी के डिवाइसेस में क्यों आ रहा है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कुछ दिन पहले इंडिया में कुछ एप्लीकेशन बैन किए गए थे गवर्नमेंट की तरफ से, जो कि चाइनीज़ एप्लीकेशन थे। तो यहाँ पर भी दोस्तों ओप्पो और रियलमी के डिवाइसेस में नोटिफिकेशन पैनल में जाकर के देखोगे तो वहाँ पर आपको clean storage का एक आइकन मिलता है, जो कि दोस्तों आपके वहाँ पर आपके डिवाइस में जितने भी एप्लीकेशन है वहाँ पर जंक फाइल उसके मिल जाते हैं, जिससे दोस्तों आप वहाँ से डायरेक्टली रिमूव कर सकते हैं। और उसके साथ साथ दोस्तों अगर आप अपने phone manager में जाकर के देखिएगा ओप्पो और रियलमी के डिवाइसेस में, तो वहाँ पर आपको एंटीवायरस करके एक ऑप्शन मिल जाता है, जो कि दोस्तों वो भी चाइनीज़ एप्लीकेशन था। मतलब कि दोस्तों चाइनीज़ प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन था, जो कि दोस्तों ओप्पो और रियलमी रियलमी तो अपने काफ़ी सारे डिवाइसेस में रिमूव कर दिया है ऑलरेडी, और ओप्पो जो है दोस्तों अभी स्टार्ट किया है, अभी तीन डिवाइसेस से ही रिमूव किया है और आने वाले अपडेट्स में दोस्तों बाकी सारे डिवाइसेस से भी ये जो फीचर है दोस्तों clean storage का और एंटीवायरस का, इसको रिमूव कर देगा। तो दोस्तों यहाँ पर इसका क्या प्रॉब्लम होता है, अगर आप ये जो ऑप्शन है रिमूव हो जाए आपके डिवाइस से तो इसका बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है दोस्तों आपके डिवाइस में, जो कि दोस्तों आपका जो डिवाइस में जितने सारे एप्लीकेशन है उसके जो जंक फाइल्स होते हैं वो धीरे धीरे स्टोर होते जाते हैं आपके डिवाइस में। तो उसके वजह से क्या होता है दोस्तों, जो आपका स्टोरेज है दोस्तों वो धीरे धीरे फुल होते जाता है, जिसकी वजह से दोस्तों आपका फ़ोन लैग होता है और उसके साथ साथ दोस्तों आपका जो स्टोरेज का स्पेस है वो कम जाता है। तो इसका यही प्रॉब्लम है दोस्तों। तो इसका अल्टरनेटिव आने वाले अपडेट्स में ओप्पो और रियलमी निकालेगा या नहीं निकालेगा, मतलब कि इसका अल्टरनेटिव कोई एप्लीकेशन प्रोवाइड करेगा या नहीं, तो दोस्तों अभी के लिए फ़िलहाल नहीं प्रोवाइड करेगा। इसके ऊपर दोस्तों ओप्पो और रियलमी दोनों कंपनी काम कर रही है कि बहुत जल्द आप लोगों को उसका अल्टरनेटिव एप्लीकेशन प्रोवाइड कर दे, लेकिन जब तक आ नहीं रहा है तब तक आपको तो कुछ ना कुछ एप्लीकेशन इंस्टॉल करके यूज़ करना पड़ेगा। आपका फ़ोन का स्पीड है वो बेटर रखने के लिए कोई ना कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करनी पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इस वीडियो में आप सभी को उसी के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि दोस्तों मैं आप सभी को बताऊँगा वो बहुत ज़्यादा सिक्योर है। और उसके साथ साथ दोस्तों आप देखे होंगे बहुत सारे ऐसे क्लीन मास्टर मिल जाते हैं आपको प्ले स्टोर में, जो कि दोस्तों वहाँ पर एड्स आते हैं, और जो कि दोस्तों वहाँ पर उसको वो एप्लीकेशन इंस्टॉल करोगे वो clean storage करने के बजाय दोस्तों आपका स्टोरेज और भी ज़्यादा इंक्रीज़ कर देता है, बैटरी कंजर्व करने लगता है। तो वैसा कोई एप्लीकेशन नहीं है दोस्तों, बहुत ज़्यादा जेन्युइन एप्लीकेशन है और बहुत ज़्यादा सिक्योर एप्लीकेशन है दोस्तों, जिसको आप अपने डिवाइस में इंस्टॉल करिएगा तो आपका डिवाइस का जो स्टोरेज है दोस्तों वो भी फ्री रहेगा, बैटरी भी कंजर्व नहीं होगी और उसके साथ साथ जो कि जंक फाइल है वो बहुत ईजिली आप रिमूव कर सकते हो इस एप्लीकेशन की मदद से, जो कि दोस्तों गूगल फाइल। तो गूगल फाइल आपने कभी ना कभी देखा ज़रूर होगा। तो मैं उसको कैसे यूज़ करना है दोस्तों मैं आप सभी को सारा कुछ बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गवाए मोबाइल के स्क्रीन पर चलते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी को यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में दिखा देता हूँ clean storage. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह के आइकन मिल जाएगा। अगर आपके पास color सेवन होगा तो, अगर color सिक्स होगा तब पर भी आपको clean storage मिलेगा, लेकिन जो उसका आइकन है वो कुछ अलग रहेगा, डस्टबिन टाइप में। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो clean storage है मेरा ओप्पो एफ सेवन है, तो इस वजह से यहाँ पर अभी भी अवेलेबल है। इसका जो फ्यूचर में update आएंगे तो उसमें रिमूव कर दिया जाएगा। ओप्पो के जितने भी डिवाइसेस है जिसमें clean storage अवेलेबल है उन सारे डिवाइसेस में जो आने वाले अपडेट्स आएंगे, अपडेट कर लेने के बाद clean storage remove हो जाएगा। और उसके साथ साथ एक और जो फीचर है वो रिमूव हो जाएगा, वो है phone manager में। तो phone manager में आपको जा कर के दिखा देता हूँ, ये जो virus scan का एक ऑप्शन मिल रहा है आपको, तो ये भी अगले update में रिमूव हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है ये रिमूव होने के बाद कौन सा एप्लीकेशन यूज़ करे, तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि गूगल फाइल, तो यहाँ पर दोस्तों सिंपली से आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद सिंपली से सर्च करना है गूगल फाइल। तो जैसे ही आप गूगल फाइल सर्च करते हो तो यहाँ पर ऊपर में एप्लीकेशन मिल जाता है, जो कि दोस्तों seven point three something M B का एप्लीकेशन है। आपको सिंपली से इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों सिंपली से इसको ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर कुछ परमिशन देना पड़ेगा, तो परमिशन को सिंपली से अलो करने के बाद तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जितने भी आपके जंक फाइल्स हैं, जितने भी एप्लीकेशन के जंक फाइल है और उसके साथ साथ अननेसेसरी फोल्डर्स है जिसमें आपका जो फोटोज़ है या फिर वीडियोस या फिर म्यूज़िक कुछ भी तरह का यहाँ पर आपको मिल जाता है, जो कि दोस्तों आपका अपने डिवाइस में अब नहीं रखना चाहते हैं, मतलब स्टोर नहीं करना चाहते, उसको डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप डायरेक्ट डिलीट कर सकते हैं, वो गूगल फाइल ऑटोमेटिक आपको सजेस्ट कर देगा। तो यहाँ पर दोस्तों जंक फाइल रिमूव करने के लिए फर्स्ट में ही आपको जंक फाइल मिल जाता है। सिंपली से दोस्तों कंफर्म एंड फ्री में क्लिक कर देते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पर क्लीन का ऑप्शन आता है, क्लीन पे क्लिक करते ही ये जो जंक फाइल है वो क्लीन हो जाता है। क्लीन होने के बाद यहाँ पर जितने भी अननेसेसरी फाइल डाउनलोड फाइल्स हैं और उसके बाद व्हाट्सएप मीडिया, ओप्पो या फिर रियलमी शेयर फाइल्स रहेगा। यहाँ पर काफ़ी सारे ऐसे फाइल्स हैं जहाँ पर आप फोटोज़ वीडियोज़ डिलीट कर सकते हो यहाँ से डायरेक्टली। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे में बॉटम में आपको ब्राउज़ का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सिंपली से ब्राउज़ के ऑप्शन में क्लिक करते हैं और नीचे स्क्रॉल करिएगा तो ऐप्स का आइकन मिलेगा। तो ऐप्स के ऑप्शन में सिंपली से क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके डिवाइस में जितने भी एप्लीकेशन है वो सारे के सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, जो कि दोस्तों आप सिंपली से यहाँ पर एरो के आइकन में क्लिक करके डिलीट जंक फाइल को, जो कि एप्लीकेशन का जंक फाइल है वो स्टोर होते रहता है, तो उसको आप यहाँ से डायरेक्टली रिमूव कर सकते हो, जो कि दोस्तों ये भी एक काफ़ी अच्छा फीचर है।
तो यही कुछ दोस्तों यहाँ पर गूगल फाइल से रिलेटेड फीचर्स थे दोस्तों, जो कि clean storage remove करने के बाद आप ये यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद दोस्तों जैसा कि यहाँ पर आता है clean storage notification panel में, आप उसी तरह के दोस्तों गूगल फाइल को भी नोटिफिकेशन पैनल में ला सकते हो। तो जैसे ही आप गूगल फाइल को इंस्टॉल करिएगा, इंस्टॉल करने के तुरंत बाद दोस्तों कुछ परमिशन, जैसा कि मैंने वीडियो में स्टार्टिंग में ही दिखाया कि परमिशन अलो करना पड़ा। अलो करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो नोटिफिकेशन पैनल में एडिट का आइकन मिलता है, तो सिंपली से एडिट के आइकन में क्लिक करिएगा तो यहाँ पर आपको स्टोरेज का ऑप्शन आ जाएगा। तो स्टोरेज में दोस्तों आप देख सकते हैं फाइल्स बाय गूगल। तो फाइल्स बाय गूगल को सिंपली से दोस्तों इसको होल्ड करके रखिएगा। होल्ड करने के बाद दोस्तों आप नोटिफिकेशन पैनल में भी ला सकते हैं इसको डायरेक्टली। तो यहाँ पर दोस्तों जो कि एप्लीकेशन को डायरेक्ट जाकर के ओपन नहीं करना होगा, डायरेक्ट ओपन करने के लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में जाकर के स्टोरेज में जैसे क्लिक करोगे तो वो ऑटोमेटिक गूगल फाइल एप्लीकेशन को ओपन कर देगा। तो यही कुछ इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों यहाँ पर, जो कि ये रिमूव किया जाएगा फ्यूचर में, तो मैं उससे पहले ही आप लोगों के लिए वीडियो बना दिया। तो आप भी अपने डिवाइस में गूगल फाइल इंस्टॉल कर लो। ये एप्लीकेशन जेन्युइन एप्लीकेशन है और काफ़ी ज़्यादा सिक्योर एप्लीकेशन है।
दोस्तों ये प्रॉब्लम आपके डिवाइस में आ गया हो तो आप गूगल फाइल इंस्टॉल करके आप इसको यूज़ कर सकते हो जब तक कोई अल्टरनेटिव एप्लीकेशन प्रोवाइड ना कर दे कंपनी, तब तक दोस्तों आप गूगल फाइल यूज़ कर सकते हो। इसका अभी तक रिमूव नहीं हुआ, उसका नेक्स्ट अपडेट में ये रिमूव हो जाएगा। तो आप जाकर के गूगल फाइल को इंस्टॉल करो, जैसा कि मैंने बताया वो सारे स्टेप्स फॉलो करो, आपका जो जितने भी जंक फाइल है वो रिमूव हो जाएंगे आपके डिवाइस से। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आप सभी को अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को ऑल कर दे ताकि मेरी फ्यूचर में आने वाले वीडियो देख सके सबसे पहले।